युवा संसद के इस समापन समारोह में आज हमारे बीच में केंद्रीय सूचना प्रसारण युवा खेलकूद मंत्री माननीय अनुराग ठाकुर जी, इसी विभाग के राज्य मंत्री निशित प्रमाणिक जी, लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल उत्पल कुमार सिंह जी, राज्यसभा के secretary general Shri PC Modi ji, इस विभाग की सचिव सुजाता चतुर्वेदी जी और इसी जूरी के मेंबर सतपाल सिंह जी, यहाँ पर आए देश भर के युवा संसद में प्रतिभागी करने वाले मेरे युवा साथियों, भाइयों और बहनों, मैं इस संसद भवन के ऐतिहासिक कक्ष में जहां पर हमने 14-15 अगस्त को देश की आज़ादी के बाद सत्ता का हस्तांतरण किया, ये वह ऐतिहासिक कक्ष है जहां पर संविधान बनाते समय हमारे मनीषियों ने लंबी चर्चा की, संवाद किया। ऐसे कई ऐतिहासिक क्षणों का साक्षी ये केंद्रीय कक्ष है और इसी केंद्रीय कक्ष में आज मेरे भारत का नया सपना, मेरे देश के नौजवान जो इस लोकतंत्र को सशक्त मजबूत कर रहे हैं, लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रति विश्वास रख रहे हैं, जिन्होंने अपने विचारों से, अपनी वाक्पटुता से आत्मविश्वास के साथ देश के जवानों की बात रखी। उन सभी प्रतिभागियों को मैं विशेष रूप से बधाई देता हूं जिन्होंने अपने अपने विचारों से ये पुरस्कार प्राप्त किया। राजेश्वरी अंजना जी, सिद्धार्थ जोशी जी, सुश्री अमृत कौर, मैं तीनों प्रतिभागियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। विशेष रूप से इस युवा संसद के अंदर दो लाख से अधिक देश के गांव से, शहर से, अन्य अन्य प्रदेशों से जिन प्रतिभागियों ने भाग लिया, उन सबको भी इस मौके पर साधुवाद देता हूं, बधाई देता हूं। उनमें से कुछ प्रतिभागी यहां पर चुनकर इस केंद्रीय कक्ष में आए, उनकी ये यादें हमेशा स्मरणीय रहेगी, यादगार रहेगी कि हमने भी जहां देश के प्रमुख नेता बैठे वहां बैठकर अपने विचारों को व्यक्त किया, विचारों को सुना। ये आपके जीवन में हमेशा स्मरणीय रहेंगे। ये सौभाग्य है कि 2021 के अंदर भी इसी तरीके से पहली प्रतिभागी सुश्री मुदिता मिश्रा, दूसरी आयती मिश्रा और तीसरी, तीसरा अभिनव, तीनों ने भी पिछले 2021 के अंदर इसी केंद्रीय कक्ष में पुरस्कार प्राप्त किया था। ये पुरस्कार हम सबको नई प्रेरणा देता है, नए कार्य को करने के लिए उत्साह देता है। और ये संयोग है कि हम कहते हैं कि भारत बदलता देश है और उस बदलते देश के अंदर महिलाओं का, युवा महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान है। आज मुझे हर क्षेत्र में दिखता है। पिछले वर्ष भी दो महिला प्रतिभागी प्रथम और तृतीय पर रही। इस बार भी इसी तरीके से पहले और तृतीय पर दो महिला प्रतिभागी, युवा महिला प्रतिभागी रही।
ये हमारे युवा महिलाओं की एक हर क्षेत्र के अंदर, आज भारत के अंदर कोई सा भी क्षेत्र देख लो, हर क्षेत्र के अंदर महिलाएँ नेतृत्व कर रही है। ये हमारे बदलते हुए एक भारत की तस्वीर है। क्योंकि किसी जमाने में हमारे यहाँ महिलाएँ कामकाज ही नहीं होती थी, महिलाओं का केवल परिवार तक कार्य होता था। लेकिन हमारी प्राचीन संस्कृति कुछ और कहती थी। हमारी प्राचीन संस्कृति के अंदर हम हमेशा महिलाओं को पूज्य मानते थे, उनकी पूजा करते थे और उनका योगदान हमेशा, चाहे आज़ादी की लड़ाई में हो या आज़ादी के बाद, देश के निर्माण में बहुत बड़ा रहा था। लेकिन इस 75 साल की यात्रा में जिस तरीके से महिलाओं ने अपनी श्रेष्ठता हासिल की है, इसके लिए मैं विशेष रूप से उन सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ, बधाई देता हूँ। मैं विशेष रूप से इस विभाग को बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ, जिन्होंने राष्ट्रीय युवा महोत्सव के माध्यम से देश भर में युवा संसद का आयोजन किया गया। क्योंकि दुनिया के अंदर लोकतांत्रिक शासन चलाने की सर्वश्रेष्ठ पद्धति है और भारत ने आजादी के बाद लोकतंत्र के माध्यम से ही हमने शासन चलाया। हमारे संविधान के अंदर हमने जनता को बीच में रखा, इसलिए हमारा शासन जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा, ये हमारे संविधान के मूल में है। और इसी तरीके से युवा महोत्सव के द्वारा देश के नौजवानों की लोकतंत्र के प्रति सक्रिय भागीदारी बने, लोकतांत्रिक संस्थाओं के प्रति उनका योगदान हो, इसके लिए मैं विशेष रूप से इस विभाग के मंत्री जी को बहुत बहुत साधुवाद देता हूं, बधाई देता हूं। जो युवा भी हैं, जिनमें एक काम करने का विजन भी है और किस तरीके से हम देश के नौजवानों को लोकतंत्र की सक्रिय भागीदारी के माध्यम से इस देश को बदलने का काम करें। साथियों, आज दुनिया के अंदर भारत सबसे तेजी से बदलता हुआ देश है और इस बदलते हुए देश के अंदर चाहे टेक्नोलॉजी का हो उपयोग हो, चाहे बदलते भारत में अर्थव्यवस्था में हो, सामाजिक क्षेत्र के अंदर हो, नवाचारों के अंदर हो, आज दुनिया के अंदर अगर बदलते भारत की तस्वीर बन रही है तो उसमें सबसे बड़ा योगदान मेरे देश के नौजवानों का है। और ये युवा शक्ति है जिन्होंने इस राष्ट्र को हर क्षेत्र में प्रगति के नए आयाम खड़े किए हैं। आज इस बदलते महत्वपूर्ण दौर में जब हम इक्कीसवीं शताब्दी में चल रहे हैं, हमारा संकल्प है कि दुनिया के अंदर हमारे नौजवानों की बौद्धिक और ऊर्जावान शक्ति के माध्यम से हम दुनिया के अंदर विश्वगुरु होंगे। और यही सामर्थ्य और शक्ति मुझे सात दशकों के अंदर मेरे नौजवानों में, विचारों में लगती है कि किस तरीके से उन्होंने नवाचार कर कर हर क्षेत्र के अंदर, चाहे विज्ञान हो, चाहे टेक्नोलॉजी हो, चाहे इकोनॉमी हो, चाहे सामाजिक परिवर्तन हो, हर क्षेत्र के अंदर उनका विशेष रूप से योगदान है। मैं आज मेरे नौजवानों का विचार सुन रहा था। दो दिन से इस केंद्रीय कक्ष में उन्होंने विचार रखे किस तरीके से भारत की बदलती हुई तस्वीर और उस तस्वीर के अंदर देश के नौजवानों का समर्पण योगदान, हमारा दायित्व और किस तरीके से हम हमारे कर्तव्य और दायित्व को निभाते हुए नए भारत की तस्वीर बनाना चाहते हैं। हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी यही देश की जनता को आह्वान किया है कि हमने सात दशक तक अधिकारों की बात की, क्योंकि उस समय हमें सामाजिक आर्थिक व्यापक परिवर्तन करने थे। लेकिन आज अगर हमें भारत को बदलना है, उसकी नई तस्वीर बनानी है, तो हमें सामूहिकता के साथ काम करने की आवश्यकता होगी।
देश का नौजवान हो, बुजुर्ग हो, हर क्षेत्र में काम करने वाला व्यक्ति हो, वह संविधान के नियत भी अपने अपने दायित्व को निभाते हुए किस तरीके से मेरा इस देश के प्रति योगदान हो सकता है, इस सामूहिक संकल्प शक्ति के साथ हम चलेंगे तो दुनिया में हम आज भी बदलते हुए देशों में तेजी से हैं और बदलते हुए सामाजिक आर्थिक परिवर्तन में भारत सबसे अग्रिम पंक्ति पर होगा। और ये विचार मैं आज मेरे नौजवानों के अंदर देख रहा हूं, मुझे खुशी होती है। कोई ऐसा क्षेत्र नहीं। अभी मैं कुछ दिन पहले कर्नाटक गया था, वहां पर एक यूनिवर्सिटी में गया था, किस तरीके से हमारे नौजवानों की बौद्धिक क्षमता है कि दुनिया के अंदर किसी भी देश में चले जाएं, दुनिया के हर देश के अंदर उस देश की आर्थिक, सामाजिक और नेतृत्व कर रहे हैं तो भारत का नौजवान कर रहा है, और प्रोफेशनल है तो भारत का नौजवान है। दुनिया की बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी के अंदर भी, चाहे गूगल हो चाहे माइक्रोसॉफ्ट हो, तमाम कंपनियों के सीईओ भारत के नौजवान हैं। दुनिया के जो सबसे विकसित देश हैं, चाहे जापान ले लें, चाहे जर्मनी ले लें, चाहे अमेरिका ले लें, चाहे लंदन ले लें, दुनिया के जितने भी विकसित देश हैं, उन विकसित देशों के अंदर भी भारत का यही टेक्नोलॉजी करने वाला जवान, यही प्रोफेशनल वहां पर आज अलग-अलग कंपनियों, अलग-अलग क्षेत्रों, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे आईटी का क्षेत्र हो, हर क्षेत्र में वही वहां का नौजवान, भारत का नौजवान ही नेतृत्व कर रहा है। ये हमारे भारत के नौजवानों की बौद्धिक क्षमता है। इसलिए इस विशाल युवा भारत में हम कभी सोच भी नहीं सकते थे कि ये विशाल युवा भारत किस तरीके से हमारे नए बदलते भारत में योगदान देगा। किसी समय बहुत चर्चा होती थी बढ़ती आबादी की, नौजवान की बेरोजगारी की, लेकिन आज समय बदल गया है। आज भारत का नौजवान केवल नौकरी मांगने नहीं जाता। आज भारत के नौजवान की सामर्थ्य शक्ति इतनी है कि वह नौकरी देने वाला भी बन रहा है। और इसीलिए साठ हजार से ज्यादा स्टार्टअप और 80 से ज्यादा यूनिकॉर्न, ये हमारी ताकत है। और जिस क्षेत्र में जाता हूं उस क्षेत्र के अंदर नए-नए नौजवान जो आईआईटीएन है, जो विदेशों के अंदर बड़ा पैसा लेकर काम करते थे, वो भारत के अंदर आकर स्टार्टअप शुरू करते हैं और लोगों को रोजगार भी देते हैं और भारत के आर्थिक भविष्य के अंदर परिवर्तन करने में भी योगदान देते हैं। इसलिए साथियों, अब समय इस बात का भी है, क्योंकि मैं लोकसभा का Speaker हूं और मेरी जिम्मेदारी बन जाती है कि देश के अंदर जो लोकतांत्रिक संस्थाएं वह सशक्त हो, मजबूत हो, जनता के प्रति जवाबदेह बने, यहां बनने वाले कानून जिनसे जनता का कल्याण होता है वह कानून जनता की अपेक्षा आकांक्षाओं के अनुरूप बने और देश की जनता के अंतिम पायदान में बैठे वाले व्यक्ति की भी बात इन लोकतांत्रिक संस्थाओं के माध्यम से सरकार तक पहुंचती है। और इसलिए हमें इस बात की चिंता है कि जिस तरीके से लोकतांत्रिक संस्थाओं के अंदर मर्यादाएं कम हो रही है, गरिमाएं कम हो रही है, लोकतांत्रिक संस्थाओं के अंदर जहां मुद्दों पर, विषयों पर व्यापक चर्चा होनी चाहिए, व्यापक दृष्टिकोण की चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र के अंदर ये संस्थाएं हैं जो सरकार की जवाबदेही तय कर सकती है, प्रशासन में पारदर्शिता ला सकती है। इसलिए मेरे युवा संसद में प्रतियोगिता में भाग लेने वाले नौजवानों को मैं कहना चाहता हूं कि हमें इस लोकतंत्र को सशक्त मजबूत बनाने के लिए हमें बहुत जिम्मेदारी के साथ काम करना है। हमें हमारे चुने हुए जनप्रतिनिधियों को, जो चाहे संसद में आए, चाहे विधानसभा में आए, चाहे नगरपालिका में आए, पंचायत में आए, जितने भी संविधान में निहित लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं जहां जनता से चुनकर लोग भेजते हैं, उन सदनों के अंदर व्यापक चर्चा होनी चाहिए, संवाद होनी चाहिए। जिस तरीके से हमारे नौजवानों ने विचार रखे, उस तरीके से इन संस्थाओं के अंदर, सदन के अंदर समाज के अंतिम व्यक्तियों के आकांक्षाओं को रखकर सरकार की जवाबदेही तय करें। लेकिन धीरे-धीरे सदनों के अंदर जिस तरीके से अनुशासनहीनता बढ़ती जा रही है, गरिमा बढ़ती जा रही है, ये सदन चर्चाओं के लिए होते हैं, वाद विवाद के लिए होते हैं, कानून बनाते समय होते हैं। मुझे आज बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है, मैंने अभी मध्य प्रदेश की विधानसभा में कहा कि जिस तरीके से राष्ट्रपति जी के अभिभाषण पे, माननीय राज्यपाल के अभिभाषणों के अंदर जिस तरीके से गतिरोध हो रहा है, व्यवधान हो रहा है, ये हमारे संविधानों के लिए उचित नहीं है। और इसीलिए हमारे नौजवान इस बात का निर्णय करेंगे, फैसला चुनेंगे, करेंगे कि हमारे भेजे हुए जनप्रतिनिधि संसद की मर्यादाओं के अनुरूप अपना व्यवहार करें, सदनों में कानून बनाते समय व्यापक दृष्टिकोण से चर्चा करें, क्षेत्र के अभाव, आकांक्षा और अपेक्षाओं को ठीक से सदनों में रखें, चर्चा करें, ताकि एक गरिमापूर्ण चर्चा और संवाद का केंद्र ये लोकतांत्रिक संस्थाएं बननी चाहिए। और अगर लोकतंत्र की सर्वोच्च संस्थाएं जितनी गरिमापूर्ण बनेगी, नीचे पंचायत और नगर पालिकाओं के अंदर भी उसी तरीके से गरिमा और चर्चा से, संवाद से चर्चा होगी। और इसके लिए आप जैसे नौजवान, जो दो लाख नौजवानों ने इस युवा संसद में प्रतिभागी के रूप में भाग लिया है, वो अपने विचारों को, अपने जनप्रतिनिधियों को बताएं कि हम युवा संसद के प्रतिभागी हैं, हम चाहते हैं कि देश की लोकतांत्रिक संस्थाएं कैसी होनी चाहिए। इन विचारों को लेकर भी हमें देश के अलग-अलग हिस्सों में जाना होगा। इसलिए मैं हमारे युवा मंत्री जी से आग्रह करना चाहता हूं कि वह हर जिले के अंदर सदन की गरिमा, मर्यादा बढ़े, इसके लिए इस तरीके से युवा सांसद, संसदीय हो, उसमें जनप्रतिनिधि हो और जनप्रतिनिधियों को किस तरीके से व्यवहार आचरण करना चाहिए, हमारे नौजवान दिशा दें तो एक नई दिशा भारत में बनेगी। और मेरा विश्वास है जितनी ये लोकतांत्रिक संस्थाएं मजबूत होगी उतना ही देश सशक्त होगा, मजबूत होगा और हम देश की जनता की अपेक्षा आकांक्षाओं को पूरा कर पाएंगे। मैं पुनः उन सभी युवाओं को जिन्होंने इस युवा संसद प्रतियोगिता में भाग लिया उनको बधाई देना चाहता हूं। जो उसमें से यहाँ चुनकर आए अलग-अलग राज्यों के, उनको भी बधाई देता हूं। और विशेष रूप से जिन्होंने यहाँ अपने पुरस्कार प्राप्त किए उनको बहुत-बहुत शुभकामनाएं। मैं आशा करता हूं कि उनके विचारों से देश के नौजवानों को नई प्रेरणा मिलेगी और हमारे देश के नौजवान इस युवा संसद के अंदर प्रतिभागी के रूप में भाग लेंगे। आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।